Hello guys, welcome back to my channel, welcome to Finance Market, welcome to another video. Guys, इस वीडियो के अंदर Vodafone आइडिया की तरफ से जो कुछ भी अनाउंसमेंट किया गया उसको मैं आपको अच्छे से समझाऊंगा। कोशिश करूंगा आपको अच्छे से समझाने की कोशिश करिएगा आप भी समझने की। और चैनल को पहली बार देख रहे हैं Finance Market तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक मिले और आप सबसे पहले उसे देख पाएँ। दूसरी चीज़ ये है दोस्तों कि demat account या ट्रेडिंग अकाउंट अगर आपको ओपन कराना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जा सकते हैं, वहाँ एक लिंक दिया गया है, लिंक को क्लिक करके आप स्टॉक में अकाउंट ओपन करा सकते हैं। अब बात करते हैं अपने टॉपिक की। Vodafone आइडिया लिमिटेड की तरफ से अभी ग्यारह बज के पैंतालीस मिनट पे आज ही के दिन एक स्ट्रेटजिक Announcement किया गया है। इस स्ट्रेटजिक Announcement का क्या मतलब है, इसके पीछे का Logic क्या है, ये चीज़ आपको मैं समझाने की कोशिश करूंगा। ध्यान से सुनिएगा एक एक चीज़। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पे आज के दिन के इसके स्टेटस को शो करना चाहूँगा। दोस्तों आज है मंडे सेवेंथ ऑफ सितंबर और टाइम हो रहा है दोस्तों बारह बज के उनसठ मिनट, यानी एक बज गए हैं ऑलमोस्ट। बात करूंगा आज के ओपन प्राइस की तो 13.25 की ओपन प्राइस है। अब जबकि अगर आप देखें तो इसकी लास्ट क्लोजिंग प्राइस 12.05 थी और ये आज 13.25 पे ओपन होने के बाद 12.15 का लो बनाता है एंड देन 13.25 का हाई भी बनाता है। 13.25 का हाई क्या है? 13.25 ये आज का ओपन प्राइस है, वही इसका आज का हाई है। 13.85 का इसका अपर सर्किट बैंड लगा था और 10.85 का लोअर सर्किट बैंड लगा था। 52 वीक लो 2.40 और 52 वीक हाई है 13.50 का। मार्केट कैप देखें तो 35,631.88 करोड़ है। फेस वैल्यू 10.00 है, बीटा 0.88 है, इंडस्ट्री का पी रेशियो 2.36 है, सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी परसेंट 23.04% है। करंटली दोस्तों अभी ये ट्रेड हो रहा है 12.40 के ऊपर, जो कि लगभग 0.35 पॉइंट डाउन ऊपर है अपने लास्ट क्लोजिंग प्राइस के रेस्पेक्ट में, या फिर 2.90% higher than previous closing price. Total volume traded की बात करेंगे तो 1.06 बिलियन है, यानी आप देख सकते हैं कि काफ़ी ह्यूज क्वांटिटी में आज भी इसमें वॉल्यूम ट्रेड हुआ है। दोस्तों अब बात करें अपने मुद्दे की, तो मुद्दे की बात दोस्तों ये है, Vodafone आइडिया ने एक नई यूनिफाइड ब्रांड आइडेंटिटी को रिप्रेजेंट करने की कोशिश करी है। इस यूनिफाइड ब्रांड आइडेंटिटी का मेन मतलब जानते हैं क्या होता है? इसका मेन मतलब होता है कि किसी भी सेक्टर की कोई भी कंपनी है, वो कंपनी अपने बिजनेस को और अच्छे से कस्टमर्स को प्रेजेंट करना चाहती है और इन्फ्लुएंशियल तरीके से करना चाहती है, ताकि उसकी सर्विसेज को लोग एंजॉय करें और ज़्यादा से ज़्यादा अट्रैक्ट हों।
Vodafone आइडिया लिमिटेड ने अपनी कंपनी का लोगो चेंज करने वाला है। Vodafone आइडिया लिमिटेड अब नाम नहीं रहेगा, अब नाम इसकी जो न्यू ब्रांड आइडेंटिटी रहेगी वो रहेगी वी आई। दोस्तों V for Vodafone and I for Idea, V I, ठीक है, ये इसका नाम रहेगा Vodafone आइडिया। इसको हम पढ़ेंगे वी, वी आई को पढ़ेंगे वी. तो ये इसकी एक न्यू ब्रांड आइडेंटिटी है, इस आइडेंटिटी से देखी जाएगी और इससे जुड़ा हुआ नया लोगो भी कंपनी का बनेगा और सामने प्रेजेंट होगा। अभी लोगो आया नहीं है, अभी लोगो बनने वाला है, जल्दी वो भी तैयार हो जाएगा। कंपनी ने इसके पीछे का Logic क्या बताया? कंपनी इसके पीछे का Logic सीधा-सीधा ये कर, कर, बताना चाहती है, करना चाहती है, देखना चाहती है कि वो अपने कस्टमर्स को खोना नहीं चाहती है। आपको पता है ना कि जियो के पास सबसे ज़्यादा सब्सक्राइबर गेन हो गए हैं लास्ट के कुछ मंथ्स में। एयरटेल और Vodafone आइडिया दोनों से सब्सक्राइबर बेस इरोड होता चला गया और जियो को गेन होता चला गया। तो इनका मानना है कि ये अपने कस्टमर्स को, अपने सब्सक्रिप्शंस को बना के रखना चाहते हैं और उसमें और एडिशन हो सकता है, इसके लिए ये इस तरीके की प्लान लेकर के आ रहे हैं मार्केट के अंदर। यहाँ से वी से यानी Vodafone आइडिया लिमिटेड की न्यू आइडेंटिटी से नए कस्टमर्स को एक अट्रैक्शन फील होगा नई सर्विसेज को देखने के लिए और टेस्ट करने के लिए। और एक बार अगर कोई कस्टमर इनकी सर्विस में आता है तो वो रुकता तभी है जब उस कस्ट कंपनी की प्रोफाइल अच्छी, प्रोफाइल नहीं बेसिकली उसकी सर्विसेज अच्छी हों। अगर सर्विस अच्छी नहीं होगी तो कोई नया कस्टमर आएगा भी तो आकर के फिर वापस भी जा सकता है, क्योंकि सर्विस को अच्छा देना यही तो एक ऐसा मैजिक है जिसकी वजह से आप कस्टमर्स को अपने से जोड़ सकते हैं, जैसा कि अभी के टाइम पे जियो कर रहा है। तो नाम को प्रेजेंट करना ये एक शुरुआत है। ऐसा नहीं है कि कंपनी अपनी सर्विसेज में बेटरमेंट के लिए काम नहीं करेगी, शायद उसी के लिए ही काम करने के लिए पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए की इन्होंने अप्रूवल करी है। आपको मैंने बताया था इक्विटी या फिर डेट इंस्ट्रूमेंट, इन दोनों की मदद से या इन दोनों में से किसी एक की मदद से कम से कम 15,000 करोड़ रुपए ये एडजस्ट किसी तरीके से करेंगे। अब वो इक्विटी से हो सकता है या फिर डेट इंस्ट्रूमेंट से हो सकता है, राइट। तो ये एक इनके लिए पॉजिटिव मूव है। और जैसी ये खबर आई आप देख सकते हैं कि यहाँ पे इसके ग्राफ में एक वी शेप आपको नज़र ज़रूर आ रहा होगा। आप देखें यहाँ पे तो आपको मैंने ग्राफ को हॉरिजॉन्टल कर दिया है तो जल्दी जूम हो जाएगा। ओके, ये देख सकते हैं कि इसकी ग्राफ में यहाँ पे हम लोगों को वी शेप की रिकवरी देखने को मिली है। 11:45 की ये वर्चुअल मीटिंग थी और 11:45 के आसपास ये जैसे ही खबर आती है, यहाँ देख सकते हैं कि एक रिकवरी जोरदार रिकवरी देखने को मिलती है। हालाँकि यहाँ पे कुछ लोग अभी भी इस मूड में हैं कि सिर्फ लोगो ले आने से ऐसा सब कुछ नहीं हो जाता, लेकिन ये एक स्टार्टिंग है। यहाँ से आप देखें तो ये एक स्टार्टिंग है। धीरे धीरे कंपनी अपनी अपनी प्रोफाइल को बेटर करने के लिए कोशिश कर रही है, ऐसा नहीं कि कोशिश नहीं कर रही है। अब ज़रूरत है थोड़ा सा पेशेंस रखने की और थोड़ा सा अपने आप को इससे जोड़ के रखने की। दोस्तों जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा इसको सपोर्ट करा जाना चाहिए। हम सब लोगों की मदद से ही ये कंपनी ऊपर उठ सकती है, ठीक है। अभी ये करंटली 12.35 से लेकर के 12.40 के आसपास ट्रेड हो रहा है। आप देख सकते हैं, मैंने आपको फोरम में मार्केट डेप्थ में लेके चलता हूँ। आप देखें तो 12.42 से 12.44 के ऊपर ये बीएसई के ऊपर ट्रेड हो रहा है करंटली। दोस्तों यहाँ पे अब टेक्निकल्स में देखें तो इसका टेक्निकल रेट बहुत ही ज़्यादा बुलिश है। रेजिस्टेंस आपको मैंने बताया है 13.27 का पहला रेजिस्टेंस है, इसको जो फेस करना पड़ेगा। और मैंने आपको कहा भी था 13.00 के लेवल को क्रॉस करना ये बहुत ज़्यादा इसके लिए क्रूशियल हो सकता है। हालांकि ये 13.25 पे ओपन हुआ तो, लेकिन ये अपने आप से क्रॉस नहीं किया है। यहाँ पे आप देखें तो 13.25 पे ओपन होने के बाद वहाँ से डाउन ही ट्रेड हो रहा है फ्रॉम द अर्ली मॉर्निंग, ठीक है। तो जो कुछ भी है, जो कुछ भी स्टार्टिंग की ली गई है Vodafone आइडिया लिमिटेड की तरफ से वर्चुअल मीटिंग के जरिए, वो एक पॉजिटिव मूव है और हम सबको उसको एक पॉजिटिव डायरेक्शन से ही देखना चाहिए। तो इस तरीके से उम्मीद करता हूँ कि आपको ये बात समझ में आ गई। एक बहुत क्विक अपडेट थी, मैंने आपको क्विकली डिलीवर करने की कोशिश करी। इसके ऊपर बातें करने के लिए अभी बहुत कुछ है। अभी इसके ऊपर इक्विटी डाइल्यूशन से related, equity dilution I hope आपको थोड़ा बहुत आइडिया होगा, नहीं भी है तो कोई बात नहीं, मैं आपको अच्छे से एक्सप्लेन करूंगा, समझाऊंगा कि यहाँ पे प्रमोटर्स की इक्विटी डाइल्यूशन से रिलेटेड क्या कंसेप्ट हो रहा है, क्या इक्विटी इरोज हो जाएगी प्रमोटर्स के हाथ से, इसके ऊपर भी मैं आपसे एक वीडियो के ज़रिए डिस्कस करने की कोशिश करूंगा। इस वीडियो में बस इतना ही आपको बताना था। I hope you liked it guys. आप, आपको demat account या ट्रेडिंग अकाउंट ओपन कराना है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया गया है, लिंक को क्लिक करके आप स्टॉक के अंदर अकाउंट ओपन करा सकते हैं। दूसरी चीज़ ये है दोस्तों कि आप इस चैनल को Finance Market पहली बार देख रहे हैं, please hit the subscribe button and also make sure to press the bell icon nearby that to get notification timely. See you guys next in next video. Till then take care, thank you.